Hello and welcome to all, आप सभी का स्वागत है। हम लोग बात कर रहे हैं उत्तराखंड के ओल्ड पेपर्स पर। आज हम लोग जो सॉल्व करेंगे वो है उत्तराखंड सींचपाल का पेपर, ठीक है। तो जितने भी Uksssc के पेपर हुए हैं उनको हम जल्द से जल्द सॉल्व करने की कोशिश करेंगे, ताकि आने वाली परीक्षाओं में जो भी रिपीटेड क्वेश्चन होते हैं वो हम आसानी से कर पाएँ और अपनी सफलता में इसका उपयोग अच्छे से कर पाएँ। तो आइए शुरू करते हैं। आज का जो पहला सवाल है वो है, अतीत में दबे पांव के लेखक कौन है? ओम थानवी, हरिशंकर परसाई, शरद जोशी, राजेंद्र यादव। राइट आंसर इसका ओम थानवी, ठीक है। नेक्स्ट है, शुद्ध वाक्य छांटिए। अज्ञेय ने अनेकों ग्रंथ लिखे हैं, अज्ञेय ने अनेक ग्रंथ लिखे हैं, अज्ञेय ने अनेकों ग्रंथों को लिखा है, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो मैं आपको बता दूं बेटा कि जो अनेक शब्द है वो अपने आप में बहुवचन है, उसको हम और बहुवचन बनाने की कोई आवश्यकता नहीं है, अनेकों लिखने की कोई आवश्यकता नहीं है, वो हमेशा अनेक के रूप में ही प्रयोग होता है, वो अपने आप में ही बहुवचन है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है हमारा बी, अज्ञेय ने अनेक ग्रंथ लिखे हैं। नेक्स्ट है, देशाभिमान में प्रयुक्त संधि का नाम क्या है? दीर्घ संधि, विसर्ग संधि, व्यंजन संधि या फिर गुण संधि। तो गुण संधि कौन सी होती है? जिसमें एक मात्रा हो बीच में, ठीक है, तो ये नहीं हो सकता। जैसे कि रमेश हो गया, सुरेश हो गया, देवेश हो गया, ठीक है, इन सब में क्या होती है? गुण संधि होती है जिसमें बीच में एक मात्रा हो। उसके बाद व्यंजन संधि जहाँ पे व्यंजन का मेल होता है, विसर्ग संधि जहाँ पर विसर्ग लगे हों, और दीर्घ संधि जहाँ पर बीच में बड़ा आ या बड़ी ई, बड़ा ऊ इस तरीके से आया हो, तो वहाँ पे जो है दीर्घ संधि होती है। तो जैसे देशाभिमान में आपको बड़ा सा दिखाई दे रहा है, तो यहाँ पे जो है क्या है हमारी दीर्घ संधि। नेक्स्ट है, चौपाई के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? बहुत बार पूछा गया क्वेश्चन है, बारह, चौदह, सोलह या फिर अट्ठारह। तो इसका जो राइट आंसर है वो है सोलह, ठीक है, सी आंसर। नेक्स्ट है, शीतोष्ण का अर्थ क्या होता है? तो शीतोष्ण जो है दो शब्दों से मिलकर बना है, शीत प्लस उष्ण। शीत मतलब होता है ठंडा और उष्ण मतलब होता है गर्म। तो शीतोष्ण का मतलब हो गया हमारा ठंडा और गर्म। नेक्स्ट है, मुहावरा किस भाषा का मूल शब्द है? संस्कृत, लैटिन, फारसी या फिर अरबी। राइट आंसर है इसका अरबी, ठीक है। नेक्स्ट है, उद्धरण चिन्ह का प्रयोग कहाँ होता है? जब कोई वाक्य अर्थ की दृष्टि से पूर्ण हो जाए, जहाँ कोई प्रश्न पूछा गया हो, जब किसी के कथन को ज्यों का त्यों उद्धृत किया जाए, या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर है बेटा वो है सी, जब किसी के कथन को ज्यों का त्यों उद्धृत किया जाए। नेक्स्ट है, जूही की कली कविता के कवि कौन है? पंत, निराला, प्रसाद या फिर महादेवी। राइट आंसर है इसका निराला जी, ठीक है, निराला जी की कविता है ये जूही की कली। इसके बाद हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर नौ पे हम लोग बात करेंगे।
लिंग, वचन, कारक आदि के कारण रूप में परिवर्तन वाले शब्दों को क्या कहते हैं? कृत्रिम, विकारी, अविकारी या फिर विकृत। तो इसका जो आंसर है वो है विकारी शब्द। जिन शब्दों में लिंग, वचन, कारक आदि के कारण परिवर्तन हो जाता है उनको विकारी कहते हैं, और जिनमें परिवर्तन नहीं होता उनको हम अविकारी कहते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द देशज नहीं है? पगड़ी, लोटा, ठेठ या फिर सांझ। तो ऐसे शब्द जो हम लोग नॉर्मल भाषा में या फिर कह सकते हो कि देसी लैंग्वेज में यूज करते हैं उनको हम देशज शब्द कहते हैं, जो आम बोलचाल की भाषा में प्रयोग किए जाते हैं, जैसे पगड़ी हो गया, लोटा हो गया, ठेठ हो गया, बोलते हैं ठेठ गमार है, ठीक है। तो यहाँ पे जो राइट आंसर है वो है हमारा सांझ। उसके बाद नेक्स्ट है, क्रिया की व्युत्पत्ति होती है धातु से, संज्ञा से, सर्वनाम से या फिर विशेषण से। तो आपको याद रखना है कोई भी क्रिया हो वो सभी जो है धातु से बनी होती हैं, ठीक है। धातु ही मूल होता है, उसी से जो है क्रिया बनती है, जैसे पठ से, पठ धातु से बना है पढ़ना, ठीक है। उसके बाद है दो वर्णों के मेल से होने वाले परिवर्तन को क्या कहते हैं? संधि, उपसर्ग, संज्ञा या फिर प्रत्यय। तो प्रत्यय ऐसे होते हैं जो किसी शब्द के पीछे जुड़ के उसका अर्थ बदल दें। उपसर्ग जो है किसी शब्द के आगे आके उसका अर्थ बदल देते हैं। संज्ञा आपको पता है किसी वस्तु, स्थान आदि के नाम को हम लोग संज्ञा कहते हैं। तो इसका जो राइट आंसर है वो बनेगा हमारा संधि। दो वर्णों के मेल से जो परिवर्तन होता है उसको हम संधि कहते हैं, जैसे विद्या और आलय मिलके विद्यालय बनाते हैं। उसके बाद है अरविंद का पर्यायवाची है कमल, भ्रमर, पावस या फिर अवनी। इसका जो राइट आंसर है वो है हमारा कमल। कमल जो है अरविंद का पर्यायवाची होता है। उसके बाद है कबीर बाणी के डिक्टेटर थे, किसने कहा था? रामचंद्र शुक्ल, श्याम सुंदर दास, हजारी प्रसाद द्विवेदी, पीताम्बर दत्त बड़थ्वाल, ठीक है। इसका जो राइट आंसर है वो है हमारा हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने ये बात कही थी कि कबीर बाणी के डिक्टेटर थे। उसके बाद है व्यंजन जिनसे, जिनके उच्चारण में श्वास की कम मात्रा निकलती है क्या कहलाते हैं? मौखिक, अनुनासिक, अनुस्वार या फिर अल्प प्राण। तो आपको बता दूं प्राण मतलब होता है वायु और अल्प मतलब हो गया कम। तो जहाँ पे कम वायु निकलती है उनको हम क्या कहते हैं? अल्प प्राण कहते हैं। और जिन वायु के उच्चारण में अधिक वायु निकलती है, जिन अक्षरों के उच्चारण में अधिक वायु निकलती है उनको महाप्राण कहते हैं। जैसे आप कहो का, ठीक है, तो का में उतनी वायु नहीं निकलेगी जैसे, जैसे आप कहोगे घा, ठीक है, तो आपको जो है एक ज़्यादा मतलब ज़्यादा मात्रा में वायु आपके मुंह से निकलती है। तो इस तरीके से जो है इनको मैं अलग से आपको पढ़ा दूंगा, आपको याद रखना है फिर भी, ठीक है। उसके बाद है फिराक गोरखपुरी का मूल नाम क्या है? उमाशंकर जोशी, सज्जाद जहीर, मुक्तिबोध, रघुपति सहाय। इसका जो राइट आंसर है वो है हमारा रघुपति सहाय, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है सेवनटीन नंबर, देवनागरी लिपि का विकास हुआ खरोष्टी लिपि से, ब्राह्मी लिपि से, रोमन लिपि से या फिर फारसी लिपि से। इसका जो आंसर है वो है हमारा ब्राह्मी लिपि से, ठीक है। देवनागरी लिपि का जो विकास हुआ है वो ब्राह्मी लिपि से हुआ है। नेक्स्ट है विपरीतार्थक शब्द युग्म बताना है। पेड़ पौधे, धीरे धीरे, जीव जंतु, लाभ हानि। तो आपको सिंपल सा दिख रहा है कि जो इसमें अपोजिट है वो क्या है, लाभ और हानि। उसके बाद है उत्तराखंड की द्वितीय राजभाषा है गढ़वाली, कुमाऊनी, संस्कृत या फिर जौनसारी। तो इसका जो राइट आंसर है वो है हमारा संस्कृत। संस्कृत जो है उत्तराखंड की द्वितीय राजभाषा। आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि ये कब बनी। उसके बाद है साहित्य में रस का क्या आशय है, लौकिक आनंद, अलौकिक आनंद, मनोरंजन या इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर है इसका इनमें से कोई नहीं। ये बीस क्वेश्चन जो है हिंदी के थे। उसके बाद जो है आगे बात करते हैं हम, कुछ साइंस के क्वेश्चन हैं। पादप कोशिका की निम्न में से कौन सी विशेषता होती है? सूक्ष्म केंद्रक, विशाल गोल्जिकाय, सूक्ष्म माइटोकॉन्ड्रिया या बृहद रिक्तिका। तो इसका जो राइट आंसर है वो है हमारा बृहद रिक्तिका। ये पादप कोशिका की विशेषता होती है, ठीक है। उसके बाद बात करें ब्रिटिश शासनकाल में सर्वप्रथम स्थानीय निकाय अधिनियम कब पारित हुआ था? अट्ठारह सौ पिचासी ईस्वी में, अट्ठारह सौ अट्ठावन ईस्वी में, उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में या उन्नीस सौ पैंतीस ईस्वी में। राइट आंसर इसका अट्ठारह सौ पिचासी ईस्वी में। नेक्स्ट है राइबोजाइम्स एक एंजाइम है जो बने होते हैं डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक एसिड से, हाइड्रोक्लोरिक एसिड से, अमीनो एसिड से या राइबोन्यूक्लिक एसिड से। इसका जो राइट आंसर है वो है हमारा राइबोन्यूक्लिक एसिड से। राइबोजाइम्स जो बने होते हैं वो राइबोन्यूक्लिक एसिड से बने होते हैं। उसके बाद में मछलियों के हृदय में कितने कोष्ठ होते हैं? केवल एक, केवल दो, केवल तीन, किसी में दो, किसी में चार, ठीक है। राइट आंसर इसका केवल दो। उसके बाद जो एम्फीबियंस होते हैं जैसे मेंढक हो गया, जो उभयचर होते हैं उनमें तीन पाए जाते हैं, मनुष्य हो गया उसमें चार मिलते हैं, दो अलिंद, दो निलय, ठीक है। तो ये सब आपको पता ही है। उसके बाद है पादपों में परिवहन किस प्रकार होता है? जाइलम पत्तियों से जल का वहन जड़ तक करते हैं। दूसरा है फ्लोएम पत्तियों से जड़ तक जल व खनिज लवण वहन करते हैं। जाइलम जल व खनिज का व फ्लोएम प्रकाश संश्लेषण के उत्पाद का वहन करते हैं। फ्लोएम जड़ से प्रकाश संश्लेषण के उत्पाद को पत्तियों तक वहन करते हैं। तो इसका आपको पता होगा कि जो जाइलम है वो जल और खनिज का और फ्लोएम जो है प्रकाश संश्लेषण के उत्पाद का वहन करता है। नेक्स्ट है पौड़ी गढ़वाल जनपद का प्रवेश द्वार कौन सा है? ऑप्शन दिए हैं हरिद्वार, ऋषिकेश, कोटद्वार, दुगड्डा।
राइट आंसर इसका कोटद्वार, ठीक है। कोटद्वार को पौड़ी गढ़वाल जनपद का प्रवेश द्वार कहते हैं। उसके बाद है कफनी ग्लेशियर कहाँ स्थित है? ऑप्शन है चंपावत, बागेश्वर, पिथौरागढ़, उत्तरकाशी। इसका जो राइट आंसर है वो है हमारा बागेश्वर, ठीक है। बागेश्वर में कफनी ग्लेशियर स्थित है। उसके बाद है यदि एक व्यक्ति 180 डिग्री देशांतर पूरब से पश्चिम की ओर जाते हुए पार करता है तो क्या होगा? ठीक है, एक दिन घटेगा, एक दिन बढ़ेगा, दिन ना घटेगा ना बढ़ेगा, लेकिन समय बदलेगा, दिन एवं समय में कोई परिवर्तन नहीं होगा। तो आपको याद रखना है कि क्लास सिक्स की जो ज्योग्राफी है उसका सेकंड चैप्टर ही है हमारा अक्षांतर और देशांतर। उसका बेसिक जो है आपको वहाँ से बहुत अच्छे से तैयार हो जाएगा, आप एक बार देख लेना उस वीडियो को। उसके बाद जो है अगर इसमें मैं थोड़ा सा आपको समझाऊं तो एक डिग्री बराबर जो होता है चार मिनट का अंतर होता है और पंद्रह डिग्री मतलब एक घंटे का अंतर हो गया। जब आप 180 डिग्री की बात करते हैं तो 24 घंटे का अंतर होता है, क्योंकि आप पूरब से पश्चिम की ओर जा रहे हो तो आपको यहाँ पर एक दिन घट जाएगा, लेकिन आप पश्चिम से पूरब की ओर आते तो एक दिन बढ़ जाता, ठीक है। तो आपको ये बात जो है आपको याद रखनी है कि एक दिन घटेगा। नेक्स्ट है, किस प्रसिद्ध गेंदबाज को भारतीय क्रिकेट टीम का नया कोच नियुक्त किया गया है? अनिल कुंबले, जवागल श्रीनाथ, ग्लेन मैकग्रा, उपरोक्त में से कोई नहीं। आंसर है इसका अनिल कुंबले। नेक्स्ट है, सर्वाधिक बड़े हिमानी निम्न में से कौन से हैं? पर्वतीय हिमानियाँ, अल्पाइन हिमानी, महाद्वीपीय हिमानी या पर्वतपदीय हिमानी। इसका जो राइट आंसर है वो है हमारा महाद्वीपीय हिमानी। नेक्स्ट है, असोल आप प्रसिद्ध खेल है, ये कहाँ का है आपको बताना है। अंडमान एवं निकोबार द्वीप का, महाराष्ट्र का, केरल का या फिर तमिलनाडु का। इसका राइट आंसर है अंडमान एवं निकोबार द्वीप का। नेक्स्ट है, भारत में कौन सा परमाणु ऊर्जा स्टेशन पूर्णतः स्वदेश निर्मित है? नरोरा, कलपक्कम, रावत भाटा या फिर तारापुर। इसका जो सही आंसर है वो है बेटा कलपक्कम। ये जो है पूर्णतः स्वदेश निर्मित है। उसके बाद है, निम्न में से कौन सी एक आम की प्रजाति नहीं है? ग्लास, प्रिंस, शरीफा या फिर सरबती। तो आपको याद रखना है कि जो सरबती होती है वो चावल की प्रजाति है, ना कि आम की, ठीक है। आप सभी लोग जो है इसके बारे में जानते हैं। नेक्स्ट है, बचपन बचाओ आंदोलन के प्रणेता कौन है? वंदना करात, डॉक्टर अनिल जोशी, सुंदरलाल बहुगुणा या फिर कैलाश सत्यार्थी। तो सुंदरलाल बहुगुणा का नाम आपने चिपको आंदोलन के बारे में सुना होगा, ठीक है। इसका जो राइट आंसर है वो है हमारा कैलाश सत्यार्थी, बचपन बचाओ आंदोलन। नेक्स्ट है, विश्व गौरैया दिवस किस तिथि को मनाया गया? 20 मार्च 2016, 22 मार्च 2016, 23 मार्च 2016 या उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका जो राइट आंसर है वो है हमारा ए, 20 मार्च 2016 को।
उसके बाद है, निम्न में से कौन वैश्विक उष्णता के लिए उत्तरदायी है? केवल ऑक्सीजन, ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड, केवल मीथेन, कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन। इसका जो राइट आंसर है वो है हमारा कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन। वैश्विक उष्णता का मतलब हो गया जो तापमान में वृद्धि होती है उसकी बात यहाँ पे की जा रही है। उसके बाद है, पौधे जो नमक युक्त मिट्टी में उगते हैं उनको क्या कहते हैं? जेरोफाइट्स, हाइड्रोफाइट्स, हेलोफाइट्स या फिर सेक्युलेंट्स। राइट आंसर है इसका हेलोफाइट्स, ठीक है। हाइड्रोफाइट्स कौन से होते हैं? जो पानी में उगते हैं, और जीरोफाइट्स कौन से होते हैं? जो रेगिस्तान में उगते हैं। उसके बाद है, दुनिया का प्रथम एंटीबायोटिक बनाने में निम्न में से किसका प्रयोग किया गया था? शैवाल, कवक, फर्न या फिर जीवाणु। इसका जो राइट आंसर है बेटा वो है हमारा कवक। जो पहला एंटीबायोटिक बनाया गया था उसमें जो है कवक का प्रयोग किया गया था। नेक्स्ट है, विडाल टेस्ट के द्वारा निम्न में से किस बीमारी का उपचार किया जाता है? टाइफाइड, चिकनगुनिया, डेंगू या फिर फ्लू। राइट आंसर है इसका टाइफाइड, ठीक है। उसके बाद है, सोडियम किस तरल पदार्थ में रखा गया है, रखा जाता है? दूध में, पानी में, मिट्टी के तेल में या फिर नारियल के तेल में। तो आप सभी को पता है इसको हम रखते हैं मिट्टी के तेल में, ठीक है। बस आपको ये बताना है कि मिट्टी के तेल में ही क्यों रखा जाता है, आप कमेंट करिएगा, ठीक है। उसके बाद है, इनमें से कौन उत्तराखंड का लोक वाद्य यंत्र है? वीणा, सितार, हुड़का या फिर तानपुरा। इसका जो राइट आंसर है वो है हमारा हुड़का, ठीक है। उसके बाद है, किसे प्राचीन काल में कुब्जा ग्रामक नाम से जाना जाता था? हरिद्वार, श्रीनगर, ऋषिकेश या फिर कनखल, ठीक है। इसका जो राइट आंसर है वो है ऋषिकेश, ठीक है बेटा, ऋषिकेश आंसर है, गलत मत देखना, सी आंसर है ऋषिकेश। उसके बाद है, अल्मोड़ा के पूर्व में स्थित खगमरा किले का निर्माण किस राजा ने करवाया था? राजा भीमचंद्र, राजा कल्याणचंद्र, राजा सोमचंद्र या राजा बहादुर चंद। इसका जो राइट आंसर है राजा भीमचंद के द्वारा जो है खगमरा किले का निर्माण कराया गया था। उसके बाद जो है बात करते हैं इनसाइक्लोपीडिया ऑफ उत्तराखंड किसे कहा जाता है? मंगलेश डबराल, शिव प्रसाद डबराल, बीरेन डगवाल, गोविंद चातक, ठीक है। इसका जो आंसर है वो है हमारा शिव प्रसाद डबराल को जो है हम इनसाइक्लोपीडिया ऑफ उत्तराखंड के नाम से जानते हैं। त्रेता युग किस काल को कहा जाता है? महाभारत, पुराण, रामायण या इनमें से कोई नहीं। तो आप सभी को पता है कि जो राम थे वो त्रेता युग के थे, तो इसका जो आंसर है वो है रामायण। जो श्री कृष्ण है वो द्वापर के हैं, तो वो हो जाता है महाभारत, ठीक है। तो इसमें जो आंसर है हमारा वो है रामायण। नेक्स्ट है, राजी जनजाति के लोग किस जनपद में निवास करते हैं? उधम सिंह नगर, पिथौरागढ़, चंपावत या फिर अल्मोड़ा। तो इसका जो राइट आंसर है वो है हमारा पिथौरागढ़, ठीक है। पिथौरागढ़ में राजी जनजाति के लोग पाते हैं।
गोला नदी का, गोला नदी पर कौन सा शहर स्थित है? काशीपुर, चंपावत, हरिद्वार या फिर हल्द्वानी। तो गोला नदी पर जो है हमारा हल्द्वानी स्थित है, ठीक है। उसके बाद है भागीरथी का उद्गम स्थल आपको बताना है, गंगोत्री है, उत्तरकाशी है, गोमुख है या फिर पिंडारी ग्लेशियर है। तो आपको याद रखना है कि जो भागीरथी है वो गंगोत्री के गोमुख से निकलती है, ठीक है। अगर गोमुख यहाँ पे ऑप्शन में नहीं होता तो इसका राइट आंसर गंगोत्री भी हो सकता था, ठीक है। टिफिन टॉप कहाँ स्थित है? नैनीताल, भीमताल, रानीखेत या फिर हल्द्वानी। तो टिफिन टॉप जो है आपका नैनीताल में स्थित है, ये आप सभी को अच्छे से पता है, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं उत्तराखंड जल विद्युत निगम लिमिटेड स्थापित हुआ था 9 दिसंबर 2002, 9 दिसंबर 2001, 9 नवंबर 2001 या उपरोक्त में से कोई नहीं, ठीक है। तो इसमें से जो आंसर है वो है उपरोक्त में से कोई नहीं, क्योंकि जो इसकी स्थापना हुई थी वो हुई थी हमारी 12 जनवरी 2001 को, ठीक है, 12 जनवरी 2001 को। तो इसका जो आंसर हो रहा है वो हो रहा है उपरोक्त में से कोई नहीं। सितार का आविष्कार किसने किया था? रामदास, अमीर खुसरो, तानसेन या फिर बैजू बावरा। इसका जो राइट आंसर है वो है हमारा अमीर खुसरो को जो है हम सितार का आविष्कारक कहते हैं। इसके बाद बात करते हैं उत्तरकाशी में हिमालय संग्रहालय स्थापित किया गया था। डेट आपको बतानी है 15 नवंबर 1966, 14 नवंबर 1965, 20 नवंबर 1964 या फिर इनमें से कोई नहीं, ठीक है। जो इसका राइट आंसर है वो है हमारा बी ऑप्शन, 14 नवंबर 1965 को जो है हिमालय संग्रहालय स्थापित किया गया था, ठीक है। नेक्स्ट है 2011 की जनगणना के अनुसार साक्षरता की दृष्टि से उत्तराखंड का देश में कौन सा स्थान है? सत्रहवां, अट्ठारहवां, उन्नीसवां या फिर बीसवां। इसका जो राइट आंसर है वो है हमारा सत्रहवां, ठीक है। उत्तराखंड का जो है सत्रहवां स्थान आता है। उसके बाद है लाल टिब्बा नामक पर्यटन स्थल कहाँ स्थित है? हल्द्वानी, मसूरी, पिथौरागढ़ या फिर रुद्रप्रयाग, ठीक है। इसका जो राइट आंसर है वो है हमारा मसूरी, ठीक है। मसूरी में लाल टिब्बा नामक पर्यटन स्थल स्थित है। उसके बाद है गढ़वाल क्षेत्र पर गोरखाओं ने राज्य किया 1790 से 1815, 1805 से 1815, 1808 से 1815 या 1810 से 1815। आपको जो है याद रखना है कि 10 साल जो है इन्होंने शासन किया था। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा 1805 ईस्वी से 1815 ईस्वी तक। उसके बाद है पंडित हरिकृष्ण रतूड़ी को मुख्य तौर पर जाना जाता है लेखक, सामाजिक कार्यकर्ता, राज दरबारी या फिर पत्रकार, इनमें से किसके रूप में जाना जाता है? तो पंडित हरिकृष्ण रतूड़ी जो है एक लेखक थे, ठीक है। उसके बाद है एक्सिस बैंक है सार्वजनिक क्षेत्र का बैंक, सहकारी बैंक, विदेशी बैंक या फिर निजी क्षेत्र का बैंक। तो इसका राइट आंसर क्या होगा बेटा? वो है निजी क्षेत्र का बैंक। एक्सिस बैंक जो है निजी क्षेत्र का बैंक है। विश्व में सबसे लंबी महाद्वीपीय पर्वत श्रेणी कौन सी है?
ऑप्शन है हिमालय, आल्प्स, एंडीज या फिर रॉकीज। इसका जो आंसर है वो है एंडीज। ये आपको दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में देखने को मिलेंगी। हिमालय आपको पता ही है भारत और नेपाल में फैला हुआ है। आल्प्स आपको यूरोप में मिल जाती हैं और जो रॉकीज हैं वो उत्तरी अमेरिका में आपको देखने को मिलेंगी। नेक्स्ट है, पृथ्वी की अपनी धुरी पर घूमने की सर्वाधिक गति होती है तीन जनवरी को, चार जुलाई को, बाईस दिसंबर को। यह कभी परिवर्तित नहीं होती है। तो इसका राइट आंसर है यह कभी परिवर्तित नहीं होती है। पृथ्वी की जो घूमने की गति है वो सदैव एक सी ही रहती है। ठीक है, भारत के उत्तर दिशा में अंतिम गांव माणा किस जिले में स्थित है? ऑप्शन है टिहरी गढ़वाल, चमोली, उत्तरकाशी या फिर रुद्रप्रयाग। इसका जो राइट आंसर है वो है हमारा चमोली। जो माणा गांव है वो चमोली में स्थित है और ये उत्तर दिशा में भारत का अंतिम गांव है। उसके बाद जो है आगे बात करते हैं, नीचे दिए गए शब्दों को अर्थपूर्ण रूप से सुव्यवस्थित कीजिए। संरक्षित, वायुदाब, राहत, वर्षा या फिर बाढ़। इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। सबसे पहले वायुदाब बनेगा, उसके बाद जो है वर्षा होगी, वर्षा के बाद बाढ़ होगी, बाढ़ के बाद संरक्षित किया जाएगा और फिर राहत कार्य जो है शुरू होते हैं। ठीक है, उसके बाद बात करते हैं उत्तराखंड राज्य में अर्थव्यवस्था से संबंधित सांख्यिकीय आंकड़ों हेतु निम्न में से कौन नोडल एजेंसी है? अर्थ एवं संख्या निदेशालय, राज्य योजना आयोग, निर्वाचन आयोग या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर है वो है अर्थ एवं संख्या निदेशालय। उसके बाद जो है आपका ये मैथ के दो तीन क्वेश्चन इसमें दिए हैं। इसमें क्यूब दिया है इसमें 144 का, ठीक है, और एक जगह स्क्वायर दिया है। तो आपको पता है स्क्वायर तो इसका 12 का हो जाता है, ठीक है, तो 12 जिसमें लास्ट में ये है और जो है इसका करोगे तो ये पूरा पूरा नहीं बनेगा, तो इसका जो राइट आंसर होता है वो सी होगा, ठीक है, दो अंडर रूट में अट्ठारह प्लस बारह। उसके बाद है टेंडन जोड़ते हैं अस्थि को उपास्थि से, अस्थि को अस्थि से, पेशी को अस्थि से या फिर पेशी को पेशी से। तो इसका जो राइट आंसर है 64 का वो हो जाएगा हमारा सी, पेशी को अस्थि से जोड़ने का काम करते हैं टेंडन, ठीक है। उसके बाद है एक कार 600 किलोमीटर 9 घंटे में तथा 400 किलोमीटर 11 घंटे में तय करती है, कुल यात्रा की औसत चाल क्या होगी? तो चाल बराबर होता है दूरी बटे समय। दूरी आपको यहाँ पे दिख रही है 600 प्लस 400, तो ये हो जाएगी थाउजेंड्स पूरी, ठीक है। और उसके बाद समय कितना हो रहा है 9 घंटे और 11 घंटे, ये हो जाएंगे 20 घंटे। इसको काट दोगे तो ये कितना आ जाएगा 50 किलोमीटर प्रति घंटा। इसका जो पहला जो है ए आंसर जो है वो सही हो जाएगा। उसके बाद है 42 विद्यार्थियों की कक्षा में मनोज ऊपर से 16वां स्थान है, नीचे से स्थान कितना होगा, ठीक है। तो टोटल 42 है, उसमें से आपको 16 घटा देना है, ऊपर से जो स्थान है जितना आएगा 26 आएगा, प्लस उसमें 1 कर देना है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा 27, ठीक है। उसके बाद जो है आगे बात करते हैं, स्ट्रीट लाइट के सभी पोल सीधी पंक्ति में 50 मीटर के अंतराल में गाड़े गए हैं, प्रथम तथा नौवें पोल के बीच की दूरी क्या होगी? तो आप ऐसे समझ लीजिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ और नौ, इस तरह से नौ पोल हैं और सबके बीच में 50-50 मीटर की दूरी है। तो आप जो है अगर इसको सिंपल भी गिनोगे तो एक दो तीन चार पाँच छः और एक यहाँ पे सात और आठ के बीच में रहेगा आठ और एक नौ, और नौ गुणा गया आपको पचास कर देना है, ठीक है। नहीं सॉरी, एक दो तीन चार पाँच छः सात और एक आठ, ठीक है। टोटल आठ बार आपको डिस्टेंस गिनना पड़ेगा और टोटल डिस्टेंस जो है पचास पचास मीटर का है, तो आठ पंजे चालीस, तो इसका जो आंसर आ जाएगा वो आ जाएगा आपका चार सौ, ठीक है, चार सौ मीटर। नेक्स्ट है उसके बाद किसी कोड में कारपेट को, ठीक है, ये लिखते हैं तो नेशनल को आप क्या लिखोगे? तो आप देखोगे इसमें कि इसमें पीछे से लिखना शुरू करा है, पहला अक्षर पीछे से लिया है टी, ठीक है, टी के बाद सी आगे से लिया है, फिर ई पीछे से लिया है, फिर ए आगे से लिया है, इस प्रकार से जो है इसको लिखा गया है। तो इसमें आप नेशनल का अगर आप बनाओगे तो आपका बन जाएगा बी वाला ऑप्शन, ठीक है। सबसे पहले पीछे से एल ले लोगे, फिर आगे से एन, फिर पीछे से ए, फिर आगे से ए, फिर पीछे से एन, फिर आगे से टी, इस तरीके से आप बनाओगे तो बी इसका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट है, एक पिता अपने पुत्र से तीन गुना बड़ा है, पाँच वर्ष पहले वह अपने पुत्र से चार गुना बड़ा था, तो उसके पुत्र की उम्र क्या होगी? ऐसे सवालों में आप जो है सीधे ऑप्शन उठाया करिए, ठीक है। जैसे मैं ऑप्शन लेता हूँ पंद्रह, ठीक है, अगर उसके पुत्र की उम्र पंद्रह है तो अपने पुत्र से तीन गुना बड़ा है, इसका मतलब जो पिता है वो कितने का हो जाएगा, फोर्टी फाइव का हो जाएगा, और पुत्र जो है पंद्रह का हो जाएगा। पाँच साल पहले, पाँच साल पहले पुत्र कितने का होगा, दस का, और पिता कितने का होगा, चालीस का। अपने पुत्र से चार गुना था तो चार गुना हो गया ना हो गया, ठीक है, दस चौक चालीस, तो इसका जो राइट आंसर हो गया वो हमारा बी आंसर हो जाता है, ठीक है। उसके अलावा है लास्ट है संख्या यहाँ पे दी है, वैज्ञानिक मान जो है इसका आपको बताना है, ठीक है। इसका जो वैज्ञानिक मान है वो होगा seven point two five into ten to the power eight. उसके बाद है लोकतंत्र शासन की वह प्रणाली है जिसमें जनता का शासन जनता द्वारा और जनता के लिए होता है, किसने कहा था? इसका जो राइट आंसर है वो है अब्राहम लिंकन ने, ठीक है, अब्राहम लिंकन ने ये बात कही थी। वह स्थान जहाँ नदियाँ समुद्र में मिलती हैं क्या कहलाता है? किनारा, जोड़, झील या फिर मुहाना। तो आपको पता है इसको क्या कहते हैं हम, मुहाना कहते हैं। जहाँ पर नदियाँ समुद्र से मिलती है उस स्थान को हम लोग मुहाना कहते हैं। उसके बाद है नाथपा झाकड़ी जल विद्युत परियोजना किस नदी पर बनी है? गंगा, सतलज, ब्रह्मपुत्र या फिर यमुना। इसका जो राइट आंसर है वो है हमारा सतलज नदी पर जो है नाथपा झाकड़ी जल विद्युत परियोजना स्थित है। किस पौधे में नाइट्रोजन स्थिरीकरण क्षमता है? चावल और गेहूं, जूट एवं चावल, मक्का एवं गन्ना, चना एवं अन्य दालें। तो आप सभी को पता है कि जो भी दालें होती हैं उन पौधों में जो है नाइट्रोजन स्थिरीकरण की क्षमता पाई जाती है। इसका जो राइट आंसर होगा डी हो जाएगा, चना और अन्य दालें। नेक्स्ट है, कौन से देश में विश्व का सबसे ऊंचा ज्वार भाटा आता है? ऑप्शन है भारत, चीन, जापान या फिर कनाडा। तो मैं आपको बता दूं जो इसका राइट आंसर है वो है कनाडा। कनाडा में एक खाड़ी पाई जाती है जिसको हम चेसापीक की खाड़ी कहते हैं, वहाँ पर सबसे ऊंचा जो है ज्वार भाटा आता है। उसके बाद है, भारत में हिमालय पर्वत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? माउंट एवरेस्ट, नंदा देवी, कंचनजंगा या फिर गुरु शिखर। तो इसका जो राइट आंसर है वो है कंचनजंगा, क्योंकि जो माउंट एवरेस्ट है वो हिमालय की सबसे ऊंची चोटी है लेकिन वो नेपाल में पड़ती है। ठीक है, भारत में जो सबसे ऊंची चोटी है वो कंचनजंगा है। अगर देखा जाए तो केटू भी भारत में एक इससे ऊंची चोटी है लेकिन वो पाक अधिकृत कश्मीर में देखने को मिलती है। उसके बाद है ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी? सोलह सौ, सत्रह सौ सत्तावन, सत्रह सौ चौहत्तर और सोलह सौ बारह। इसका जो राइट आंसर है वो है सोलह सौ ईस्वी में ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना होती है। नेक्स्ट है, प्रथम विश्व युद्ध कब हुआ था? 1914 से 1918 ईस्वी, 1913 से 1917 ईस्वी, 1911 से 1915 ईस्वी या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो आप सभी को भलीभांति याद होगा कि जो प्रथम विश्व युद्ध है वो 1914 से 1918 के बीच में हुआ था और जो द्वितीय विश्व युद्ध है वो आपको उन्नीस सौ उनतालीस से और 1945 के बीच में देखने को मिलता है। ठीक है, नेक्स्ट है, एडोल्फ हिटलर द्वारा किस पार्टी की स्थापना की गई थी? यहूदी पार्टी, समाजवादी पार्टी, नाजी पार्टी या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर है वो है हमारा नाजी पार्टी। उसके बाद है, द सोशल कॉन्ट्रैक्ट पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई थी? रूसो, अरस्तु, प्लेटो या जॉन डिबी। इसका जो राइट आंसर है वो है हमारा रूसो। रूसो के द्वारा लिखी गई थी पुस्तक है, नाम है द सोशल कॉन्ट्रैक्ट. आगे बात करते हैं, निम्न में से किन का कार्य जोहार घाटी से संबंधित है? डॉक्टर शेर सिंह पांगती, गंगादत्त उप्रेती, देवकी नंदन पांडे या उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका जो राइट आंसर है वो है हमारा ए, डॉक्टर शेर सिंह पांगती। उसके बाद है, तारादत्त गरोला प्रसिद्ध क्या थे? गायक थे, चित्रकार थे, कवि थे या फिर अधिवक्ता थे। इसका जो राइट आंसर है वो है हमारा सी और डी, दोनों ही आंसर इसके सही हैं, वो कवि और अधिवक्ता दोनों ही थे। ठीक है, नेक्स्ट है, चूना पत्थर निम्न में से किस चट्टान का उदाहरण है? अवसादी चट्टान, आग्नेय चट्टान, रूपांतरित चट्टान या फिर ज्वालामुखी चट्टान। इसका जो राइट आंसर है वो है हमारा अवसादी चट्टान।
आग्नेय चट्टान वो चट्टानें हैं जो सबसे प्रारंभिक स्थिति में बनी, जब पृथ्वी जो है आग का गोला थी, धीरे धीरे ठंडी हुई तो, तो उस समय जो चट्टानें बनी है वो आग्नेय चट्टानें थी। उसके बाद अपरदन के बाद अवसादी चट्टानें बनी और इनके अपरदन से फिर जो है रूपांतरित चट्टानें बनती हैं। ज्वालामुखी चट्टान वो होती है जो ज्वालामुखी उद्गार की वजह से उत्पन्न होती हैं। उसके बाद है भारत जब आज़ाद हुआ तो टिहरी रियासत का राजा कौन था? मानवेंद्र शाह, नरेंद्र शाह, कीर्ति शाह या उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका जो राइट आंसर है वो है मानवेंद्र शाह, 84 का ए। उसके बाद है महासु देवता की पूजा होती है पौड़ी गढ़वाल, चमोली, अल्मोड़ा या फिर देहरादून में। राइट आंसर है इसका देहरादून में, महासु देवता, ठीक है, इनकी पूजा देहरादून में की जाती है। उत्तराखंड के किस उत्सव से पत्थर युद्ध संबंधित है? झंडा मेला, गोचर मेला, बगवाल या फिर बिस्सू। इसका जो राइट आंसर है वो है बगवाल, ठीक है, बगवाल जो है पत्थर युद्ध से संबंधित है। नेक्स्ट है चंद्र सिंह गढ़वाली के नेतृत्व में गढ़वाल राइफल्स की किस इकाई ने निहत्थे अफगान सैनिकों पर गोली चलाने से इनकार कर दिया था? चार बटे अठारह, तीन बटे अठारह, एक बटे अठारह या फिर दो बटे अठारह। इसका जो राइट आंसर है वो है हमारा डी, ठीक है, दो बटे अट्ठारह। ये जो राइफल्स है इसने निहत्थे अफगान सैनिकों पर गोली चलाने से इनकार कर दिया था। नेक्स्ट है सहारा मरुस्थल किस महाद्वीप में स्थित है? एशिया, अफ्रीका, यूरोप या फिर ऑस्ट्रेलिया। तो ये आपको क्वेश्चन सभी को पता होगा। इसका राइट आंसर क्या है बेटा? अफ्रीका। नेक्स्ट है उत्तराखंड के इतिहास में नक्कटी रानी के नाम से कौन जानी जाती हैं? गुलेरिया रानी, कमलेंदुती मती, कर्णावती या फिर नेपालिया रानी। तो इसका जो राइट आंसर है वो है हमारा कर्णावती। ये भी कई बार पूछा गया क्वेश्चन है। उसके बाद है कुली बेगार प्रथा का हल निकालने के लिए खच्चर सेना की स्थापना करने वाले कमिश्नर का क्या नाम था? बैटन, ट्रेल, रैमजे या फिर बैकेट। इसका जो राइट आंसर है वो है हमारा ट्रेल, ठीक है, ट्रेल ने जो है खच्चर सेना की स्थापना की थी। नेक्स्ट है उत्तराखंड क्रांति दल के अध्यक्ष कौन थे? देवी दत्त पंत, मनोहर लाल पंत, विजय दत्त पंत या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। राइट आंसर इसका देवी दत्त पंत। नेक्स्ट है कुमाऊं परिषद का गठन कब हुआ था? 1910 ईस्वी, 1912 ईस्वी, 1916 ईस्वी, उपरोक्त में से कोई नहीं, ठीक है। इसका जो राइट आंसर है वो है हमारा सी, 1916 ईस्वी में कुमाऊं परिषद का गठन किया गया था। नेक्स्ट है वर्ष 2013 में उत्तराखंड राज्य द्रोणाचार्य पुरस्कार किसने प्राप्त किया? जसपाल राणा, पदम बहादुर मल्ल, प्रताप सिंह पटवाल, हर सिंह थापा, ठीक है। इसका जो राइट आंसर है वो है हर सिंह थापा। किस विद्रोह को कुमाऊं का बारदौली कहा जाता है? सकलाना, तिलाड़ी, सल्ट या फिर अस्कोट। इसका जो राइट आंसर है वो है हमारा सल्ट विद्रोह। सल्ट विद्रोह को कुमाऊं का बारदौली कहा जाता है, ठीक है। बारदौली विद्रोह कब हुआ था? तो 1928 में आपको देखने को मिलता है, जिसमें सरदार पटेल की जो है महत्वपूर्ण भूमिका रही थी। उसके बाद है उत्तराखंड में प्रथम बार वन पंचायतों का गठन किया गया 1921, 1927, 1931 या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो 95 का जो आंसर है वो है हमारा सी, 1931 में जो है आपको पहली बार वन पंचायतों का गठन देखने को मिलता है। मसूरी स्टेशन लाइब्रेरी की स्थापना कब हुई थी? 1830, 1843, उन्नीस, 1845 या फिर 1846। इसका जो राइट आंसर है वो है हमारा ऑप्शन नंबर बी, 1843 ईस्वी में मसूरी स्टेशन लाइब्रेरी की स्थापना देखने को मिलती है। उसके बाद है कनकपाल किस वंश का शासक था? कत्यूरी, पवार, गोरखा या फिर चंद वंश। इसका जो राइट आंसर है वो है हमारा पवार वंश के शासक थे कनकपाल सिंह। ठीक है, कौशिक समिति ने प्रस्तावित उत्तराखंड राज्य में कितने मंडलों की स्थापना की सिफारिश की थी? दो मंडल, तीन मंडल, चार मंडल या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर है वो है तीन मंडल। वर्तमान में कितने हैं? तो दो मंडल हैं। उसके बाद है विष्णुगाड़ पीपल कोटी जल विद्युत परियोजना निम्न में से किस नदी पर विकसित की गई? ऑप्शन है गंगा, यमुना, साबरमती या फिर अलकनंदा। राइट आंसर है इसका अलकनंदा। ठीक है, उसके बाद लास्ट क्वेश्चन है फ्रेडरिक समेटा द्वारा स्थापित तितलियों का संग्रहालय कहाँ स्थित है? खुरपाताल, नैनीताल, सात ताल या फिर भीमताल। इसका जो राइट आंसर है वो है हमारा सात ताल। तो इस तरीके से हमने जो सींचपाल का पेपर था वो कंप्लीट कर लिया है। इसके बाद जो है हम कुछ और मॉडल पेपर्स लेकर आएंगे जो 22 तारीख को एग्ज़ाम है उसके लिए। ठीक है, तो आप जो है लगातार इनको देखते रहिए और इनको लगातार जितनी आप प्रैक्टिस करोगे उतना ही ये जो है आपके लिए हेल्पफुल होंगे। आपसे फिर मिलेंगे किसी नए पेपर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।